तो चलिए आज की वीडियो में देखेंगे टेन क्लास का math exercise 3.2। 3.1 कंप्लीट हो चुका है, ना देखो तो देख लीजिएगा। और जो पूरा कंप्लीट मैथ देखना चाहते हैं, एक बार ख़त्म हो चुका है, पिछले साल ख़त्म किए हैं एक बार पूरा मैथ को, प्लेलिस्ट में जाइएगा आपको सारा वीडियो मिल जाएगा। आज 3.2 शुरू करेंगे। तो 3.2 जो है न्यू एनसीईआरटी, नया एनसीईआरटी से पढ़ा रहे हैं, पुराना एनसीईआरटी एक बार ख़त्म कर चुके हैं, अब नया एनसीईआरटी से शुरू किए हैं फिर से नए तरीके से। तो इसमें जो 3.2 जो चैप्टर है, यहाँ पे क्या करना है, तो दो समीकरण दिया हुआ रहेगा, क्योंकि चैप्टर का नाम है दो चर वाले रैखिक समीकरण। दो चर वाले रैखिक समीकरण है तो दो चर वाले x और y, देखिए दो चर है और ये रैखिक समीकरण है। रैखिक समीकरण किसको बोलते हैं, जिसमें किसी प्रकार का कोई घात ना हो, कोई पावर ना हो बहुपद में, तो उसको रैखिक समीकरण कहते हैं। तो ये रैखिक समीकरण है और दो चर वाला है, तो दो चर वाला दो रैखिक समीकरण दिया हुआ रहेगा, इसका हल निकालना रहेगा। ठीक है, तो निम्नलिखित निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल करें। पहला क्वेश्चन है प्रतिस्थापन विधि है ना, solve the following pair of linear equation by substitution method. Substitution method यानी प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। तो ये प्रतिस्थापन विधि क्या होता है, पहले आज के वीडियो में प्रतिस्थापन विधि सीख लेते हैं, उसके बाद फिर विलोपन विधि है, है विलोपन विधि सीखेंगे, फिर वज्र गुणनखंड विधि सीखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले प्रतिस्थापन विधि। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन में दो इक्वेशन रहेगा उसको एक को समीकरण वन, एक को समीकरण टू मान लेना है। मानने में क्या जाता है, समीकरण वन और समीकरण टू मान लेना है। ठीक है, उसके बाद देखिए सबसे पहले लिखेंगे समीकरण वन से, समीकरण वन से समीकरण वन से लिख करके और समीकरण वन को लिख देना है x plus y is equal to है फोर्टीन। अब क्या करना है, देखिए यहाँ पे जो x प्लस वाई बराबर फोर्टीन है, इसमें से क्या करना है, या तो x या तो y को एल एच एस तरफ यानी एक साइड रखना है इधर, और बाकी जितना भी रहेगा सबको बॉर्डर पार कर देना है, यानी बराबर से उधर ले जाना है। ठीक है, किसी एक को इधर रखना है शुरू तरफ, तो हम मान के चलो यहाँ x को रखते हैं। ठीक है, तो x बराबर हो जाएगा 14, जो पहले से बराबर से उधर है उसको लिख लेना है, फिर y जो है था उसको इधर लाना है, तो y प्लस में था इसलिए इधर आकर माइनस हो जाएगा, तो x बराबर हो गया 14 माइनस वाई, यहाँ पे बन जाएगा ये समीकरण तीन, दो समीकरण था ये तीसरा बन गया। ठीक है, इधर सिर्फ x रहना चाहिए या फिर y, अगर x के साथ टू रहता तो उसको भी हटाते, ठीक है, एक लाइन और को बढ़ के, लेकिन नहीं है कुछ, तो x बराबर आ गया फोर्टीन माइनस वाई। यानी सबसे पहला काम x का वैल्यू फाइंड करना है, x का मान निकालना है x या y का, ठीक है, इक्वेशन में ही। उसके बाद ये जो x का मान आया, x बराबर कितना आया 14 माइनस वाई, इसको रख देना है समीकरण दो में। पहला से शुरू काम किए समीकरण वन से तीन बना, तीसरा को समीकरण दूसरा में रख देना है। तो यहाँ पे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, x का।
मान, x का मान समीकरण टू में रखने पर, समीकरण टू में रखने पर, यहाँ पे लिख देंगे x का मान समीकरण टू में रखने पर। तो समीकरण टू देखते हैं क्या है, समीकरण टू, समीकरण टू है x minus y is equal to four, x minus y is equal to four, समीकरण टू है। हमको x का मान निकालना है, तो जहां पे x दिखे उस x को हटा के और ये जो x का मान आया है फोर्टीन माइनस वाई, इसको लगा देना है। तो यहाँ हमको दिख रहा है शुरू में ही x, तो x की जगह में लिख देंगे फोर्टीन माइनस वाई, ठीक है, फिर ब्रैकेट बंद कर दो, फिर माइनस वाई है बराबर फोर है, यानी जैसा इक्वेशन है जैसा क्वेश्चन है एज इट इज उतार देना है, बस x की जगह जो आया हुआ है उसको रख देना है, ठीक है। तो इसका ब्रैकेट हटाएंगे तो ऐसा हो जाएगा फोर्टीन माइनस वाई, फिर से है minus y is equal to four. अब देखो नंबर नंबर को एक तरफ कर देंगे, वाई वाई जो लाइक लाइक टर्म है वो जुटेगा घटेगा जो भी होगा वो कर देंगे और नंबर को एक तरफ भेज देंगे। तो ये फोर्टीन को अभी रहने दो, माइनस माइनस कर लेते हैं। देखो वाई वाई दोनों लाइक टर्म है यानी सेम टू सेम है, सेम सेम, तो ऐसा सेम सेम को जोड़ घटाव कर सकते हैं। दोनों में माइनस है तो क्या करेंगे, माइनस माइनस प्लस जोड़ेंगे, यानी वाई और वाई दो गो वाई हो गया तो लिख देंगे टू वाई, और चूंकि माइनस है दोनों में इसलिए माइनस लगेगा, minus two y is equal to four. अब देखो y को तो रहने देना है, तो y के साथ अभी माइनस टू भी है तो माइनस टू वाई को रहने दो, इज इक्वल टू उधर हो जाएगा four minus fourteen. Number number एक तरफ कर दिए ताकि इसको घटाने में आसान हो, जोड़ने में आसान। चार में चौदह घटा दो, माइनस दस बचेगा, ठीक है। फिर माइनस दो, देखो y के साथ क्या संबंध है माइनस दो का, तो y के साथ माइनस दो का जो संबंध है वो गुणा का है, और गुणा को बराबर सुधर करेंगे तो भाग होगा, माइनस से माइनस कटेगा, दो पचे दस हो जाएगा, तो y बराबर आंसर आ गया फाइव। देखो y का वैल्यू आ गया, हमको x और y दोनों का मान निकालना है, तो y का तो प्रॉपर वैल्यू आ गया लेकिन x का तो अभी तक नहीं आया है। तो फिर से इसमें क्या करेंगे, y का मान लिखेंगे, y का मान समीकरण वन टू में रखे थे, अब थ्री में, थ्री में रखने पर y का मान समीकरण थ्री में रखने पर, और समीकरण थ्री खोज लो किधर है, यहाँ पे देखो समीकरण थ्री ये वाला दिख रहा है ना, ये वाला है समीकरण थ्री है ना। समीकरण थ्री क्या है, x is equal to fourteen minus y, तो इसी में रख देते हैं x is equal to fourteen minus y, तो y का वैल्यू रखना है ना, तो x को छोड़ देंगे, बराबर को छोड़ देंगे, फोर्टीन को छोड़ देंगे, माइनस वाई, y है पाँच तो लिख देंगे पाँच, वो देखो चौदह में पाँच घटाओ तो नौ बचेगा, तो x बराबर हो गया नौ आंसर। एक जगह दोनों का वैल्यू को लिख देना है, x is equal to nine and y is equal to five, ये दोनों हो गया इस समीकरण का सॉल्यूशन, इस समीकरण का हल। क्लियर है, उम्मीद करेंगे समझ में आया होगा। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, सेकंड नंबर। देखो सेकंड नंबर क्वेश्चन में भी दो समीकरण दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे सिंपल है, पहला s minus t is equal to three, दूसरा में s by three t by two बराबर छः, इस तरह से बट्टे में है, ठीक है, फ्रैक्शन में है दूसरा वाला इक्वेशन जो है। तो देखिए बहुत कोई ऐसा फ्रैक्शन में देखता है, बट्टा में देखता है, गड़बड़ा जाता है, कंफ्यूज आ जाता है कि अब क्या करें, सीधा सीधा वाला क्वेश्चन तो बता दिया और बट्टा वाला को नहीं बताएं, बट्टा वाला कैसे करें, मतलब डर जाता है क्वेश्चन देख के। तो डरने का नहीं, जितना बोले उतना ही काम करना है, ठीक है। और अगर आपको सच में ही भिन्न देख के डर लगता है, फ्रैक्शन देख के डर लगता है, ये बट्टा में जो क्वेश्चन है इसको देख के डर लगता है, तो इसको आप सीधा कर सकते हो, इसको आप हटा दो। कैसे हटाएंगे तो देखो, पहला तो s माइनस टी बराबर थ्री है, ये तो सही है, इसको समीकरण वन मान लो। अब दूसरा जो है s बटा तीन प्लस टी बटा दो इज इक्वल टू सिक्स है। अगर हमको बट्टा देख करके, फिर भिन्न देख करके, फ्रैक्शन देख के डर लगता है, तो भिन्न जोड़ जानते हैं, भिन्न दो प्लस में है, प्लस में है और जोड़ है, तो भिन्न जोड़ कर दो। भिन्न जोड़ क्या करते हैं, तिरछा तिरछी गुणा, ये दो एस से गुणा होगा तो हो जाएगा टू एस प्लस ये थ्री यू टी से गुणा होगा तो हो जाएगा थ्री टी, और नीचे नीचे गुणा होता है हर हर, तो तीन दूनी छः गुणा हो गया, इधर प्लस छः है। अब देखो ये बन गया two s plus three t is equal to छः, देखो इधर वाला भाग में है तो उधर जाकर गुना होगा तो छः छः छत्तीस। देखो बट्टा में था, डर लग रहा था, हम हटा दिए, सीधा कर दिए, सीधा सिंपल हो गया। अब देखो ये हो गया समीकरण वन, ये वाला समीकरण वन ऊपर में है और समीकरण टू हो गया यहाँ से। तो ये दोनों से हमको काम है, बीच में जो कैलकुलेशन किए उसका अभी हमको कोई काम नहीं है, हमको समीकरण वन और टू से मतलब है। तो चलो फिर से काम करना शुरू करेंगे, लिखेंगे समीकरण वन से। सबसे पहले काम समीकरण वन से, तो समीकरण वन है s minus t is equal to three. अब देखो यहाँ से क्या बोले, या तो एस या तो टी, यानी एक्स वाई रहे तो एक्स वाई, और यहाँ एस टी है तो एस या टी को रहने दो, तो एस को रहने देते हैं तो तीन टी उधर जाकर प्लस में थ्री प्लस टी, बस इतना ही करना है। इसको लिख देना है समीकरण तीन। देखो समीकरण तीन हो गया। अब फिर से इसका मान को समीकरण दो में, समीकरण वन से किए फिर अब दो में जाना है, तो यहाँ लिखेंगे क्या, एस का मान, एस का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर एस का मान को रख दो समीकरण दो में, तो एस का मान समीकरण दो पहले लिख लेते हैं, two s plus three t is equal to छत्तीस। एस का मान रखना बाबू, तो एस देखो कहाँ पे है, यहाँ पे ये है एस है, दिख रहा है एस, ये एस है, बस उसके जगह हमको रखना है एस का जो वैल्यू है, क्या वैल्यू है एस का, एस का है थ्री प्लस टी, इसको रख देना है एस के जगह में, बाकी जैसा है सेम टू सेम उतार देना है। तो देखो टू टू तो उतर जाएगा, टू और एस लिखा हुआ है, तो टू और एस के बीच क्या संबंध है, क्या रिश्ता है ये दोनों का, गुणा का है, तो ब्रैकेट लगा देते हैं ना, ब्रैकेट एस का मान है तीन प्लस टी, तो लिख देंगे थ्री प्लस टी, फिर बाकी बात जैसा है प्लस थ्री टी है तो थ्री टी लिख दो, बराबर है तो बराबर लगा दो, छत्तीस है तो छत्तीस लगा दो, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको सॉल्व कर देना है बस। देखो ब्रैकेट मतलब गुणा होता है तो दो तीन से गुणा होगा, दो तीन छः हो जाएगा, प्लस यही दो टी से भी तो गुणा होगा, तो टू और टी गुणा होकर हो जाएगा टू टी, टू टी हो जाएगा, प्लस थ्री टी है, थ्री टी लिख दो इज इक्वल टू छत्तीस, ठीक है।
अब देखो छः को हटाओ, टी टी सेम सेम है, जुटेगा, तीन गो टी और दो गो, तीन गो और दो गो, पाँच गो टी बराबर छत्तीस, छः जाएगा माइनस होके होगा उधर जाके माइनस करो तीस बचेगा, और पाँच भी गुणा में है तो भाग में चल जाएगा, तो ये पाँच छः के तीस, तो टी का वैल्यू आ गया। इस तरह से आ जाएगा एक का वैल्यू टी का। और टी आया, फिर इसको क्या बोले थे, तीसरा में रख देने का, तो यहाँ लिखेंगे टी का मान, टी का मान समीकरण, समीकरण तीन में रखने का, कहाँ पे, तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन देखो यहाँ पे है एस बराबर, एस बराबर तीन प्लस टी, तो देखो क्या हो गया, तीन तो रहने देना है, टी का मान रखना है, तो टी, टी कितना छः आया तो छः लिख दो, तो तीन और छः हो गया नौ, तो इसका मान नौ, तो कितना आ गया एस नौ और टी आ गया छः, तो नौ और छः हो जाएगा आंसर। कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं एक आध क्वेश्चन और हाँ फटाफट देखो, ये भी समीकरण वन मान लो, समीकरण टू मान लो, ठीक है। समीकरण वन से, समीकरण वन से, समीकरण वन से ध्यान से देखिएगा, three x minus y is equal to three, हमको एक्स या वाई को रहने देना, इधर बाकी हटाओ, तो जिसमें माइनस ना है उसको रखो, है ना, माइनस रखने से दिक्कत होता है। थ्री एस को रहने दो, थ्री एस एक्स को बराबर तीन वाई उधर जाके प्लस में, ठीक है। लेकिन अब देखो एक्स सिर्फ रहना चाहिए थी कि एक्स के साथ तो थ्री भी है, तो थ्री को हटाना होगा, तो एक्स बराबर हो जाएगा थ्री प्लस वाई, तीन गुणा में था बबुआ, एक्स और तीन के बीच क्या था, गुणा, गुणा था तो ये भाग हो जाएगा, ये बन गया समीकरण तीन, बटा में आ गया, घबराना नहीं है, बस प्रोसेस जैसा है उसको फॉलो करते जाना है। यह हो गया पहले, इसके बाद इसको दो में रखते हैं तो लिखेंगे एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, x का मान समीकरण दो में रखने पर, तो समीकरण दो है नौ एक्स माइनस तीन वाई बराबर नौ, ये हो गया। हमको x का मान निकालना, ध्यान से देखिएगा x कहाँ है, x है इतना, x कितना है थ्री वाई बाई टी, इसको रखना है कहाँ, तो ये वाला x में, बाकी बात जैसा है एज इट इज उतार देना है। तो पहले नौ है तो नौ लिख दो, ब्रैकेट लगा दो, फिर x का मान है तीन प्लस वाई बटा तीन हो गया, माइनस तीन वाई है बराबर नौ, ठीक है। अब देखो ब्रैकेट मतलब गुणा होता है, ब्रैकेट माने गुणा, और गुणा में देखो ऊपर नीचे तीन है, तीन है और नौ है, तीन तीन या नौ कट जाएगा, तीन तीन नौ, ये वाला तीन मत काट देना बाबू, है ना, ये जो अंदर में दिख रहा है ये वाला अंदर में तीन, ये तीन को नहीं काटना है ना, क्या कि ये तीन जोड़ में है, दिख रहा है ना, ये जोड़ में है, इसलिए इसको हरगिज नहीं काटना, गुणा में कटता है, इसलिए इधर वाला तीन और उधर नौ से कटा है ना, तीन तिया नौ हो गया। अब जो बचा उसको गुणा कर दो, ब्रैकेट माने गुणा, तो तीन तिया नौ हो गया, प्लस तीन और वाई भी तो गुणा होगा, तो तीन और वाई हो गया तीन वाई, ये तो गड़बड़ हो गया, माइनस तीन वाई बराबर जी नौ। देखो तीन वाई से तीन वाई माइनस में है तो जीरो हो गया, तो नौ बराबर नौ आ गया। अब ऐसा जब सिचुएशन आ गया नौ बराबर नौ, यानी एक्स या वाई जो था वही खत्म हो गया, तो यहाँ तो एक्स का वाई का मान नहीं ला सकते हैं, है ना, तो एक्स या वाई का मान आ ही नहीं सकता यहाँ पे। तो यहाँ लिख देना है अपरिमित रूप से अनेक हल है, अपरिमित रूप से अनेक हल है, अपरिमित रूप से अनेक हल है, यानी इसको बनाना संभव नहीं है, ठीक है। आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं, A one by A two, B one by B two के रूप में बताए थे चेक करना, तो ए वन कितना है तीन है, ए टू नौ है, है ना, ये कटेगा तीन तीन नौ, एक बटा तीन आ जाएगा। फिर B one by B two अगर करेंगे तो बी वन देखो माइनस वन है, वाई वाला बी वन होता है, अगला वाला माइनस तीन है, तो माइनस से माइनस कटा तो बच गया वन बाई थ्री। फिर C one by C two करेंगे तो सी वन है तीन बटा नौ, तो तीन एक तीन, तीन तीन नौ, तो देखो बाबू वन बाई थ्री आ गया। और बोले थे जब तीनों का तीनों बराबर आ जाए, A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two आ जाए, तो उसको बोले थे अनेक हल, अपरिमित रूप से अनेक हल। अब अनेक हल है माने अनगिनत हल है, अब अनगिनत हल है इसलिए इसको सोल्व करके हम एक हल निकालना चाह रहे थे, तो एक हल नहीं निकलेगा क्योंकि इसका अनगिनत अंदाजी हल है, ठीक है। तो इतना ही में इसका काम खत्म कर देना है, बनबे नहीं किया, वाई ही कट गया तो अब आगे बढ़ने का कोई उपाय नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाना है। देखो पॉइंट में है, अब बहुत कोई पॉइंट देख के डरा जाता है, कहता है अरे बाबा पॉइंट में आ गया कैसे करें, रूट देखिए तो उसको देख के डराता है, तो डरने का नहीं लड़ने का, ठीक है। समीकरण वन से देखो, समीकरण वन से जैसा बोले वैसा करते जाना है। समीकरण वन से जीरो पॉइंट टू एक्स, अगर पॉइंट से डर लगता है तो पॉइंट को हटा भी सकते हो, ठीक है, लेकिन बिना पॉइंट हटाए हम बना दे रहे हैं एक बार, ठीक है, पॉइंट हटा के भी बना सकते हो। चलो बिना पॉइंट हटाए अगर बनाते हैं तो क्या हुआ, एक्स को रहने दो अभी, तो जीरो पॉइंट टू एक्स हो जाएगा बराबर one point three minus zero point three Y. अब देखो फिर जीरो पॉइंट टू हटेगा तो एक्स बराबर हो गया one point three minus zero point three Y बटा जीरो पॉइंट टू, ये बन जाएगा समीकरण तीन। अब समीकरण तीन यानी एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर, यह लिखते हैं समीकरण दो में रखने पर एक्स का मान को समीकरण दो में रखो बाबू, एक्स का मान समीकरण दो, समीकरण दो है zero point four x plus zero point five y is equal to two point three. अब यहाँ पे रख देना है एक्स का मान, तो जीरो पॉइंट फोर तो रह जाएगा, ब्रैकेट लगा के एक्स का मान, एक्स का मान है one point three minus zero point three y, ये माइनस है, बट्टा जीरो पॉइंट टू, फिर ब्रैकेट बंद कर plus zero point five y है बराबर टू पॉइंट थ्री है, ठीक है। अब देखो पॉइंट से पॉइंट कटा, पॉइंट के बाद एक अंक एक अंक है ऊपर भी नीचे भी तो कट जाता है, ठीक है। फिर दो से काट दो इसको, दो दूनी चार, अब दो से गुणा हो जाएगा तो तेरह दूनी छब्बीस हो जाएगा, एक अंक बाद पॉइंट है तो दो पॉइंट छः, माइनस है तो माइनस, फिर दो तिया वाई वाला से गुणा होगा ना ये वाला, तो दो तिया छः, तो जीरो पॉइंट छः वाई।
plus zero point five y is equal to two point three, ये हो गया। अब अब देखो जोड़ घटाव करते हैं, जीरो पॉइंट सिक्स को अभी रहने दो, माइनस प्लस का होता है, देखो यहाँ पे माइनस है वो प्लस है, माइनस प्लस माइनस यानी घटा घटाएंगे तो जीरो पॉइंट छः में जीरो पॉइंट छः में जीरो पॉइंट पाँच घटाओ तो जीरो पॉइंट वन बचेगा, छः में पाँच एक है ना, जीरो पॉइंट वन वाई, लेकिन बड़ा में माइनस है, जीरो पॉइंट छः में माइनस है ना, यानी बड़ा में तो बड़ा माइनस के लिए माइनस लगेगा, इज इक्वल टू जी क्या हो गया टू पॉइंट थ्री। अब हटाओ सबको, minus zero point one Y रह जाएगा बराबर टू पॉइंट थ्री, उधर प्लस में है टू पॉइंट सिक्स, उधर जाकर माइनस में टू पॉइंट सिक्स। अब इसको घटाओ तो दो में दो जीरो हो जाएगा, इधर पॉइंट छः में तीन तीन, बड़ा माइनस इसलिए माइनस, फिर वाई बराबर हो जाएगा, नीचे आ जाएगा बोला गुणा में है तो, तो माइनस देखो माइनस कटा, पॉइंट पॉइंट कटा, एक से तीन कटा, मतलब y बराबर तीन आ गया, एक दिया थे y बराबर तीन। अब y बराबर तीन आया तो y का मान रख दो तीन में, y का मान समीकरण तीन तीन है ना में रखने पर, y का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन क्या है लिख दो अभी, कहाँ गया, हाँ x बराबर one point three minus zero point three y is equal to zero point divide by zero point two, ये है। अब देखो यहाँ रख दो y का मान, y का मान one point three minus zero point three, y का मान रखना है थ्री है तो गुणा थ्री बटा जीरो पॉइंट टू, और देखो वन पॉइंट थ्री माइनस तीन तिया नौ, तो जीरो पॉइंट नौ बटा जीरो पॉइंट दो। अब इसको घटाओ तो तेरह में नौ घटाओ, नौ दस ग्यारह बारह तेरह, चार बचेगा, उधर बच गया जीरो, तो जीरो पॉइंट चार बटा जीरो पॉइंट दो, फिर से पॉइंट से पॉइंट कटा, दो से दो दूनी चार, तो एक्स बराबर आ गया दो, और वाई कितना आया था, वाई बराबर तीन। बस पॉइंट है तो क्या मतलब है उससे, बस क्या करना है मैथ में चार एगो चीज करना रहता है, जोड़ घटाओ गुणा भाग। देखो इसमें भी क्या किए, जोड़ घटाओ गुणा भाग किए, इतना ही सकिए और कुछ नहीं किए, ठीक है। तो पॉइंट वाला जोड़ आना चाहिए, रूट वाला जोड़ आना चाहिए, भिन्न वाला जोड़ आना चाहिए, यही सब है। और अगर आपको दिक्कत होता है पॉइंट वाला जोड़ में, भिन्न वाला जोड़ में, रूट वाला जोड़ में, एक स्क्वायर वाला जोड़ में, एक्स वाई वाला जोड़ घटाव में, तो बेसिक मैथ करके एक प्लेलिस्ट बना हुआ, वहाँ पे जाइएगा, वहाँ एकदम बिल्कुल बेसिक से पूरा एकदम साधारण पूरा देहाती में समझाया बोर्ड में बढ़िया से कि कैसे भिन्न जोड़ करते हैं, कैसे पॉइंट वाला को जोड़ते हैं, कैसे घटाते हैं, कैसे अलजेब्रा को जोड़ते हैं, ये सब, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रूट वाला आगे देखो, रूट रूट बोल रहे थे, आगे रूट वाला समीकरण क्या करेंगे, वन लिख देंगे, समीकरण टू लिख देंगे, फिर समीकरण वन से, समीकरण वन से समीकरण रूट देख के डरना नहीं, तो रूट टू एक्स है, हाँ रूट टू एक्स है प्लस रूट थ्री वाई है बराबर जीरो। समीकरण में यहाँ एक्स को रहने देते हैं, बराबर हो जाएगा माइनस में चल जाएगा ये रूट थ्री वाई। अब ये टू को भी हटाओ तो एक्स बराबर हो गया माइनस रूट थ्री वाई बटा रूट टू, ये बन गया समीकरण तीन। अब इसका मान को रखना है दो में, तो एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर, एक्स का मान को समीकरण दो में रखने पर क्या होगा, देखो एक्स का मान समीकरण दो में रखो, कहाँ है समीकरण दो, समीकरण दो कहाँ है रे बाबा, हाँ समीकरण दो वहाँ पर ऊपर में है, root three x minus root eight y equal zero. देखो एक्स का मान रखना है तो रूट थ्री रह जाएगा, ब्रैकेट लगा के रखना है, ठीक है, रूट थ्री वाई बटा रूट टू हो गया, माइनस रूट एट वाई बराबर जीरो। देखो रूट देख के डर डरना नहीं, ठीक है, कटेगा तो काटते लेकिन नहीं कट रहा है, रूट थ्री और नीचे है रूट टू तो नहीं कटेगा, तो गुणा कर रूट थ्री और रूट थ्री गुणा करने से पता होगा आपको तीन हो जाता है, रूट हट जाता है, तीन वाई बटा हो गया रूट टू माइनस यहाँ पे रूट एट है, तो इसका अगर रूट तोड़ेंगे एट का तो क्या होगा, देखो एट का रूट तोड़ने के लिए ऐसा गुणनखंड करेंगे, दो चौके आठ, दो दूनी चार, तो जो दो बार आता है वो रूट से बाहर और जो अकेला है वो रूट में, तो यहाँ पे बन जाएगा, या इसको अभी रहने दो, रूट एट ही रहने दो, वाई बराबर जीरो, अरे नीचे कुछ नहीं तो वन है। अब ये भिन्न में आ गया, भिन्न जोड़ भिन्न जोड़ाना चाहिए, तिरछा तिरछी गुणा होता है तिरछा, तो तीन वाई को एक से गुणा कर कितना हो जाएगा, तीन वाई को एक से गुणा कर माइनस में है तो तीन वाई एक तीन वाई, फिर बीच में भी माइनस है, और रूट दो को आठ से गुणा कर, रूट आठ है रूट दो, दोनों में रूट है इसलिए गुणा हो जाएगा, तो रूट सोलह हो जाएगा आठ दूनी वाई, और नीचे नीचे गुणा होगा रूट दो एक रूट दो बराबर जीरो। अब देखो माइनस तीन वाई हो गया बाबू, माइनस सोलह का रूट तोड़ेंगे तो चार चौके सोलह बराबर रूट दो भाग में तो जीरो से गुणा होकर उधर जीरो हो जाएगा। अब देखो माइनस माइनस प्लस यानी सात हो गया, माइनस सात वाई बराबर जीरो, लेकिन सात को फिर उधर ले जाएंगे जीरो तरफ, जीरो से भाग देंगे सात को तो जीरो हो जाएगा, यानी वाई का मान जीरो आ गया। फिर लिखेंगे वाई का मान समीकरण तीन में रखने का, तीन में रखने पर समीकरण तीन में रखेंगे, कहाँ गया समीकरण तीन, एक्स बराबर रूट थ्री वाई बटा रूट टू, ये भी जीरो हो जाएगा, कहा कि देखो minus root three by root two ये तो ठीक है, लेकिन वाई का मान जैसे यहाँ रखे गुणा में जीरो तो जीरो किसी से गुणा होकर जीरो हो जाता है, तो एक्स भी जीरो आ गया, वाई भी जीरो आ गया, ठीक है, एक्स भी जीरो वाई भी जीरो, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लास्ट क्वेश्चन, चलिए ये लास्ट क्वेश्चन, ये देखिए भिन्न में आ गया, सभी टाइप का क्वेश्चन हो गया, पॉइंट में देख लिए, रूट में देख लिए, भिन्न में भी आ गया। देखो दोनों क्वेश्चन भिन्न में है यानी फ्रैक्शन में है, तो क्या करेंगे, या तो पहला तरीका है कि फ्रैक्शन को हटा लो उसके बाद सोल्व करो, या बाद में अगर फ्रैक्शन बिना हटाए सोल्व करोगे तो बीच में जाकर के कहीं फ्रैक्शन को हटाना ही पड़ेगा। तो ऐसा करते हैं फर्स्ट में ही फ्रैक्शन को हटा लेते हैं। तो ये इस तरह का क्वेश्चन है, three x by two minus five y by three is equal to minus two है, ये है। तो फ्रैक्शन हटाने के लिए, भिन्न को हटाने के लिए क्या करते हैं, भिन्न जोड़ करेंगे, तिरछा तिरछी गुणा है ना, यानी तीन तिया नौ एक्स माइनस पाँच दूनी दस वाई और नीचे हो जाएगा तीन दूनी छः is equal to minus two. अब देखो नौ एक्स माइनस दस वाई, छः उधर जाकर गुणा होगा, छः दूनी बारह तो माइनस बारह हो गया, समीकरण वन ये बन गया, ठीक है। फिर समीकरण टू यानी अगला वाला को भी सीधा कर लेते हैं, तो ये एक्स बटा तीन है प्लस वाई बटा दो है बराबर तेरह बटा छः, इसको भी तिरछा तिरछे गुणा कर, दो और एक्स, दो एक्स हो गया प्लस तीन और वाई हो गया तीन वाई और नीचे हो गया तीन दूनी छः इज इक्वल टू तेरह बटा छः। तो ये देखो छः से छः कटा, तो यहाँ पे बच जाएगा two x plus three y is equal to thirteen, ये थर्टीन, ये बन गया समीकरण टू। ठीक, फिर वही काम करेंगे समीकरण वन से शुरू, समीकरण वन से। समीकरण वन क्या है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? समीकरण वन ये है, ठीक है, नौ एक्स माइनस दस वाई बराबर माइनस बारह, और समीकरण दो ये बना, ठीक है। हाँ, समीकरण वन से, तो समीकरण वन है nine x minus ten y is equal to minus twelve. तो देखो नाइन एक्स रहने दो बराबर, या नाइन को भी एक बार हटा देते हैं, एक्स बराबर हो जाएगा माइनस बारह, माइनस में है तो इधर आके प्लस दस वाई हो जाएगा और नौ गुणा में था भाग हो जाएगा, ये बन गया समीकरण तीन। अब बस इसको क्या करते हैं, समीकरण दो में रख देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण दो में रखने पर, एक्स का मान को समीकरण दो में रख देते बाबू, एक्स बराबर समीकरण दो कितना है, एक सेकेंड, एक्स बराबर नहीं है, कहाँ गया इरेजर, समीकरण दो, दो क्या है उसको देख ले, समीकरण दो ये है, क्या है two x plus three y is equal to तेरह। अब देखो समीकरण दो में रख देना है, एक्स का मान तो टू पहले है, रह, रहने देंगे टू को, एक्स के जगह लिखेंगे कितना माइनस बारह प्लस दस वाई बटा नौ, फिर प्लस थ्री वाई है बराबर तेरह, ये हो गया। अब ये नौ है और ऊपर में दो कटेगा तो नहीं, तो गुणा कर दो, दो को बारह से गुणा कर, बारह दूनी चौबीस, माइनस चौबीस हो जाएगा, प्लस दो और दस गुणा करेंगे, दो दही है बीस वाई, और नीचे वाई नौ है इसको भी रहेंगे, प्लस थ्री वाई बटा कुछ नहीं तो वन लगा दो बराबर तेरह। फिर से भिन्न जोड़ हो गया, एक से गुणा करेंगे ये दोनों को तो चौबीस का चौबीस प्लस बीस का बीस प्लस फिर है फिर नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा, तो नौ तिया सत्ताईस वाई, नीचे गुणा करेंगे नौ का नौ हो जाएगा, टोटल के नीचे हो गया है ना, बराबर तेरह। अब देखो जोड़ घटाव करेंगे, वाई और वाई जोड़ सकते हैं तो जोड़ो, माइनस चौबीस रह जाएगा अभी, बीस और सत्ताईस, बीस बीस चालीस और सात सैंतालीस, सैंतालीस वाई हो जाएगा, नौ भाग में है तो उधर जाके गुणा हो जाएगा तेरह गुणा नौ। अब देखो तेरह नवा एक सौ सत्रह और सैंतालीस वाई रहने दो, माइनस चौबीस इधर आके प्लस चौबीस जोड़ देते हैं इसको, तो सात तीन दस ग्यारह, दो तीन और एक चार इकतालीस, अब वाई बराबर हो गया नीचे सैंतालीस, कटेगा सैंतालीस सात इक्कीस, तीन बार में कट जाएगा, सैंतालीस तिया गुणा करके देख लो, तीन सत्ते इक्कीस, फिर दो बचेगा, चार तीन चौके बारह, दो चौदह, हाँ तीन बार में कट जाएगा। अब भाग देके देख लीजिएगा, सैंतालीस तिया एक सौ इकतालीस होता है, तो वाई बराबर तीन आ गया। अब वाई तीन आ गया तो फिर एक्स का मान निकालना, यानी वाई का मान समीकरण तीन में रखेंगे, वाई का मान, वाई का मान समीकरण तीन में रखने पर y का मान को समीकरण तीन में रख दो। समीकरण तीन है x बराबर माइनस बारह प्लस दस वाई बटा नौ। तो देखो y का मान कैसे रखेंगे, माइनस बारह रहने देंगे प्लस दस, y का मान है तीन तो गुणा तीन कर दे बटा नौ, तो हो गया माइनस बारह प्लस दस या तीस बटा नौ, तीस में बारह घटाओ, घटाओ ना तो बारह घटाओ अट्ठाईस, कितना अठारह बटा नौ, फिर देखो नौ दूनी अठारह, तो ये बच गया दो आंसर, तो दो आ गया एक्स और वाई आ गया तीन, हो गया आंसर। क्लियर है। तो ये था प्रतिस्थापन विधि। उम्मीद करेंगे वीडियो समझ में आया होगा। पूरा प्रतिस्थापन विधि से कोई भी क्वेश्चन को आप इस तरह से हल कर पाएंगे। तो चलो एक क्वेश्चन को कर देते हैं, उसके बाद वर्ड प्रॉब्लम है, ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम को नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, लेकिन पहले एक क्वेश्चन, ये दूसरा नंबर क्वेश्चन, इसको भी देख लेते हैं, ठीक है। तो ये देखो क्वेश्चन क्या है, इसमें भी दो को समीकरण दिया हुआ दिख रहा है, समीकरण two x plus three y बराबर ग्यारह, टू एक्स माइनस वाई बराबर माइनस चौबीस, इसको हल करना है और m का वह मान ज्ञात करना है जिसके लिए y बराबर एम एक्स प्लस तीन है। तो देखो फटाफट समीकरण वन सबसे पहले मान लो पहला इक्वेशन है two x plus three y बराबर ग्यारह, समीकरण वन हो गया। फिर है two x minus four y is equal to minus चौबीस, ये समीकरण दो हो गया। बस इसको हल करना है और इसका जो वैल्यू आएगा उसको यहाँ पर रख देना है, ठीक है। तो चलो रख देंगे, पहले इसको हल कर लेते हैं समीकरण वन से। समीकरण वन से समीकरण वन से करेंगे, डायरेक्ट कर दे रहे हैं, टू एक्स बराबर हो जाएगा ग्यारह, माइनस में जाएगा उधर ये, तो एक्स बराबर हो गया ग्यारह माइनस तीन वाई बटा दो, ये हो जाएगा समीकरण तीन। अब x का मान समीकरण दो में रखने पर, तो लिखेंगे x का मान समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर समीकरण दो क्या है, two x minus four y is equal to minus twenty four. देखो समीकरण दो में रखो, टू एक्स का मान है वो इलेवन माइनस तीन वाई बटा दो, फिर minus minus four y is equal to minus चौबीस। देखो बाबू ये दो से दो कट गया तो बच गया ग्यारह माइनस तीन वाई माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस। अब देखो ग्यारह माइनस माइनस प्लस होता है लेकिन माइनस लगेगा क्योंकि दोनों माइनस है। अब चार तीन हो गया सात वाई इक्वल टू माइनस चौबीस। अब यहाँ से सात वाई रहने दो, सात वाई बराबर माइनस चौबीस माइनस ग्यारह हो जाएगा इधर आकर, तो माइनस माइनस प्लस, तो माइनस सात वाई बराबर ग्यारह और चौबीस कितना हो जाएगा, पाँच पैंतीस हो जाएगा, माइनस पैंतीस। तो ये माइनस से माइनस कटा और यहीं काट देते हैं सात पच्चीस पैंतीस, तो वाई बराबर आ गया पाँच। फिर y का मान समीकरण दो में तीन में, तो y का मान तीन में रखने पर, y का मान तीन में रख दे, तीन कहाँ गया, हाँ x बराबर है ग्यारह माइनस तीन वाई बटा दो, ये समीकरण तीन है, तो ग्यारह हो गया माइनस तीन, y का मान आया पाँच बटा दो, तो वो क्या हो गया ग्यारह माइनस पाँच या पंद्रह बटा दो, ग्यारह में पंद्रह घटाओ चार बचेगा ना, चार माइनस चार बटा दो, तो दो से दो कटा तो एक्स का वैल्यू आ गया माइनस टू, दो दो नहीं चार हुआ, तो माइनस टू आ गया। अब देखो x का वैल्यू आया क्या, x बराबर आया माइनस टू एंड y बराबर आया पाँच। अब इसको रखने बोला है यहाँ y का x m का मान निकालना है, ठीक है। तो लिखेंगे y बराबर एक इक्वेशन दिया हुआ है एम एक्स प्लस तीन, तो देखो y का भी जो वैल्यू आया उसको y में रख, y में पाँच आया बराबर m निकालना है तो छोड़ दे, x जो आया x माइनस दो आया तो माइनस दो लिख दे प्लस तीन। अब इसको सोल्व कर देंगे, पाँच तीन जोड़ में इधर आके घटाओ बराबर दो और m माइनस टू में है तो माइनस टू एम हो जाएगा। देखो ये टू बचेगा, दो एम गुणा में है तो इधर आके भाग होगा बराबर m होगा, दो से दो कटेगा खाली माइनस बचेगा, यानी m बराबर माइनस वन होगा आंसर। ये रहा पहला और दूसरा क्वेश्चन परिचय स्थापन विधि से हल करना। तीसरा नंबर क्वेश्चन में आवेंगे तो तीसरा नंबर में वर्ड प्रॉब्लम है, तो ये वर्ड प्रॉब्लम को एक सेपरेट वीडियो में कर देंगे क्योंकि लंबा होगा। वर्ड से पहले ऐसा इक्वेशन बनाना होगा, इक्वेशन बना के तब फिर इसका सॉल्यूशन करना होगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और कमेंट करिएगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करिएगा ताकि सभी लोग अपने घर बैठे एग्जाम की तैयारी कर पाए, मैथ को अच्छे से पढ़ पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, शुक्रिया।